हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रतिमा और आप सभी का आई ixamBee के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। आज हम NABARD Grade A Phase 2 के जो अभी परीक्षा हुई थी 29 अक्टूबर को, उसमें राजभाषा से संबंधित किस प्रकार से प्रश्न पूछे गए थे और कितने नंबर के पूछे गए थे, यानी कौन-कौन से प्रश्न कितने कितने नंबर के पूछे गए थे, उन सब चीज़ों का आज हम विश्लेषण करेंगे। ये सारी चीज़ें जो विद्यार्थी परीक्षा देकर आए थे उनसे बात करने के बाद ही ये चीज़ें आप लोगों को बताई जा रही है। इन सब चीज़ों को देखने के बाद आपको आने वाली जो परीक्षाएं हैं उसमें आपको एक आइडिया मिलेगा कि किस तरीके से हम आगे की परीक्षाओं के लिए तैयारी अपनी करें। तो देखते हैं कि किस तरीके से वहां पर प्रश्न पूछे गए थे। यहाँ पर जैसे कि जानते हैं कि NABARD Grade A Phase 2 में दो पेपर होते हैं। पहला पेपर जो होता है वो इंग्लिश का होता है और दूसरा पेपर जो है वो यहाँ पर राजभाषा से संबंधित था, यानी जो भी आपने पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, जिस पोस्ट के लिए, उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। हम यहाँ पर राजभाषा की बात करेंगे तो राजभाषा में 30 प्रश्न आपके वैकल्पिक होते हैं जिसके लिए 50 अंक दिए जाते हैं और 6 प्रश्न पूछे जाते हैं जिसमें से 4 आपको करने होते हैं और वो डिस्क्रिप्टिव होते हैं। यहाँ पर अगर हम वैकल्पिक पेपर की बात करें जिसमें 30 प्रश्न पूछे जाते हैं और उसके लिए 50 अंक दिए जाते हैं, उसमें किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे तो देखते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर दो पैराग्राफ पूछे गए थे। एक पैराग्राफ था आपका हिंदी में और एक पैराग्राफ था आपका अंग्रेजी में, जिसमें जो पैराग्राफ था हिंदी में उसमें हिंदी के शब्दों को हाईलाइट किया गया था, उसको रेखांकित किया गया था और उन शब्दों को अंग्रेजी में अर्थ बताना था, यानी उन शब्दों का अंग्रेजी में अर्थ बताना था। ये प्रश्न थे यहाँ पर 5। वैसे ही दूसरा जो पैराग्राफ था वो अंग्रेजी में था और उन अंग्रेजी शब्दों में आपको हाईलाइट किया गया था, रेखांकित थे और उसका हिंदी में आपको अर्थ बताना था। तो यहाँ पर भी लगभग 5 शब्दों को हाईलाइट किया गया था। तो इस तरीके से यहाँ पर 10 प्रश्न बन जाते हैं और उसका हिंदी और अंग्रेजी में अर्थ बताना था, लेकिन वो अर्थ जो है अंग्रेजी या हिंदी में अर्थ पैराग्राफ के अनुसार ही आपको बताना था।
इस वैकल्पिक पेपर में एक गद्यांश भी पूछा गया था। ये गद्यांश जो था वो राजभाषा से संबंधित दिया गया था, जिसमें से लगभग आठ से दस प्रश्न पूछे गए थे और इस राजभाषा से संबंधित जो गद्यांश था उसमें अनुच्छेद 120, 210 और 343 से 348 तक के जो अनुच्छेद थे उनके बारे में प्रश्न पूछा गया था। यहाँ पर राजभाषा से संबंधित कोई अलग से प्रश्न नहीं पूछा गया था, वो गद्यांश से ही प्रश्न पूछे गए थे। इसके बाद यहाँ वैकल्पिक पेपर में अनुवाद के भी प्रश्न थे, यानी वाक्य अनुवाद के थे। यहाँ पर शब्दों को पूछा गया पैराग्राफ से, जबकि यहाँ पर वाक्य अनुवाद करने थे और ये वाक्य अनुवाद हिंदी से अंग्रेजी में और अंग्रेजी से हिंदी में थे, यानी दो, दो यहाँ पर वाक्य अनुवाद थे दो प्रकार के, एक हिंदी से अंग्रेजी और दूसरा अंग्रेजी से हिंदी। इन दोनों में ही पांच पांच प्रश्न पूछे गए थे। तो तो इस प्रकार से यहाँ पर वैकल्पिक पेपर में आपके प्रश्न पूछे गए थे। पैराग्राफ से शब्द अनुवाद के लिए प्रश्न थे, गद्यांश से राजभाषा के प्रश्न थे और यहाँ पर वाक्य अनुवाद थे। अब ये जो पैराग्राफ था जिसमें अभी हमने बताया कि पैराग्राफ अंग्रेजी या हिंदी में दिया गया था, जिसमें शब्दों को हाईलाइट किया गया था और उसका हिंदी या अंग्रेजी में अर्थ बताना था। तो ये हमारे वेबसाइट पर हमने ये अपने जो प्रैक्टिस टेस्ट था उसमें ये ऐसे प्रश्न दिए हुए थे। देख सकते हैं आप कि क्वेश्चन नंबर 17 में एक पैराग्राफ दिया गया है और इसमें कुछ शब्दों को, यानी अंग्रेजी का पैराग्राफ है और इसमें कुछ शब्दों को हाईलाइट किया गया है यहाँ पर और उसका हिंदी में आपको यहाँ पर अर्थ या उसका पर्याय बताना था। तो इस तरीके से हमने अपने प्रैक्टिस टेस्ट में ऐसे प्रश्नों को रखा था और ऐसे ही आपके एग्जाम में पूछे गए थे। देख सकते हैं आपको इस तरीके से यहाँ पर 18 है जिसमें आपको उसका अर्थ बताना था हिंदी में। अब अगर हम यहाँ डिस्क्रिप्टिव पेपर की बात करें कि किस तरीके के प्रश्न पूछे गए थे, डिस्क्रिप्टिव जो पेपर होता है उसमें छह प्रश्न होते हैं, लेकिन आपको चार प्रश्न ही करने होते हैं। उन चार प्रश्नों में से आपको दो निबंध दिए गए थे, यानी पंद्रह पंद्रह नंबर के दो निबंध लिखने थे आपको, और दो आपको ट्रांसलेशन के प्रश्न पूछे गए थे, यानी हिंदी का अंग्रेजी में आपको टाइपिंग करके उसका अनुवाद करना था, और एक अंग्रेजी से हिंदी में उसको टाइपिंग के द्वारा आपको उसका आंसर देना था। दो यहाँ पर पत्र पूछे गए थे और पत्र जो था वो कुछ इस प्रकार से थे, यानी दो पत्र लिखने के लिए जिसकी शब्द सीमा जो थी वो 400 शब्दों की थी। और ये इसका जो विषय था वो कुछ इस प्रकार से था कि जैसे आप एक प्रशासनिक अधिकारी हैं तो आपको एक बैंक प्रबंधक को लोन के लिए एक पत्र लिखना है और दूसरा पत्र था जिसमें आपको लिखना था कि जैसे आप एक प्रधानाचार्य हैं, किसी विद्यालय में नई नियुक्ति हुई है और वहाँ पर जो अध्यापक हैं वो सही तरीके से अपना कार्य नहीं कर रहे हैं, तो नियमित रूप से कक्षाएं नहीं चल रही हैं, तो उससे संबंधित आपको एक पत्र लिखना था। यहाँ पर जो निबंध था उसकी शब्द सीमा जो थी वो 600 शब्दों की रखी गई थी, यानी 600 शब्दों में आपको उसका निबंध टाइपिंग करना था। इस निबंध का अगर विषय की बात करें तो यहाँ पर ग्रामीण भारत में सूचना प्रौद्योगिकी का विकास के ऊपर अपने विचार प्रस्तुत करिए, कुछ इस तरीके से यहाँ पर उसका विषय था। तो डिस्क्रिप्टिव पेपर में आपको निबंध से प्रश्न पूछे गए थे, उसमें अनुवाद भी करना था और दो जो थे वो लेटर से या पत्र से प्रश्न थे। निबंध की शब्द सीमा 600 थी और पत्र की शब्द सीमा 400।